एक्ससाइब 6.7 फाइंड दिफ्रेंस कल हमने एडिशन किया था आज हम सब्ट्रैक्शन करेंगे तो फाइंड दिफ्रेंस आज मिनिट्स सेम वैसे यहां पर आज लिखना है फिर मिनिट्स 8 hours 30 minutes minus 2 hour 10 minute तो हमने इसको minus करना है जिरो यह याद रखना है कि यहां पर इसको अलग से करना है और इसको अलग से आज मिनिट्स और सेकेंड दिए हमें तो सब को अलग-लग करना है तो 0 3-1 is 2 8-2 is 6 तो आंसर है 6 hours 20 minutes next 10 hours 30 minutes 20 seconds and 8 hours 20 minutes 15 seconds तो यहां पर तीन चीज़े हैं hours, minutes and seconds तो हम hours, minutes and seconds तीन कॉलम बताएंगे और जो जो amount जहां दी हुई है उसको वहां लिखेंगे जैसे hours में hours दिया तो hours के नीचे minute, minute के नीचे, second, second के नीचे, same यहां पर then seconds को अलग से minus करना है, minutes को अलग से और hours को अलग से तो यहां पर 15 or 10, minus 5 is 5, 1 minus 1 is 0, 0, 3 minus 2 is 1, 10 minus 8 is 2 तो हमार answer क्या आजाएगा, 2 hours, 10 minute and 35 and 5 seconds okay, next, 11 years, 5 months and 6 years, 2 months, so years और month दो column बनाने है, years के यहां years लिखना है, month के यहां month, then you have to subtract it, 5 minus 2 is 3 and 11 minus 6 is 5, okay, here again, यहां पर सेम है, 7 years, 2 months and 3 years, 6 months, अब देखो, यहां 7 years, 2 months है, month 2 है, यहां 6 है, तो 2 में से 6 minus नहीं होगा, पर यहां पर हम क्या कर सकते हैं, हमें यह पता है, कि we can write 7 years, 2 months है, 6 years, 14 months, because 1 year is equal to 12 months, तो हम यहां से 1 carry लेंगे, तो कितना होगा, वो 12 हो जाएगा, क्यूंकि years में से ले रहे हैं, तो 1 year is equal to कितने month है, 12, तो यहां पर 6 years, 14 months हम लिखेंगे, और फिर subtract करेंगे, तो 14 minus 6 is 8, 6 minus 3 is 3, तो हमारा answer आगा, 3 years, 8 months, okay, next, find the time, लेखो जब भी before time कहा जाए, जो time आपको दिया गया है, उससे पहले, PM में, AM में नहीं में वेटा, AM में अलग रूल है, PM के लिए अलग रूल है, आपको, और you have to find the time before it, तो हम माइनस करोगे, तो यहां पर 4 घंटे पहले, 4 hours before 5.30 PM, that means you have to find the time 4 hours before 5.30, 5.30 से पहले 4 घंटे, ठीक है, तो क्या करेंगे, हम माइनस करेंगे, 5.30 minus 4 is 1.30 PM, तो हमारा answer कितना आ गया, 1.30 PM, 2 hours after 11 a.m., 11 a.m. के 2 घंटे बाद, यानि कि 11 प्लस 2 is 13, तेरा घंटे तो होते हैं यह 12 तक ही सुई होती है, तो it is as a.m. after p.m. तो 13 minus 12 is equal to 1, तो हमारा answer रहेगा 1 p.m., ठीक, next, 6 hours before 4.30 a.m., now here, क्योंकि 12 बज़े के बाद हम जो दूसरी एक watch, 24 आली watch होती है, उसमें हम 13, 14, 15 ने p.m. शुरू कर देते लिखना, पर a.m. से पहले, 6 घंटे पहले, before, 6 hours before 4.30 a.m., तो 4.30 a.m. से 6 घंटे पहले, तो हम इसमें प्लस करेंगे, तो हमारा answer आजाएगा, 10.30 p.m., a.m. से p.m. हो जाएगा, क्यों, क्योंकि रात को 12 बज़े से पहले की बात हो रही है, तो रात को 12 बज़े से पहले जो टाइम होता है, वो सारा p.m. होता है, ठीक है, next is, 1 hour 45 minutes after 8.30 a.m., तो 8.30 a.m. से 1.45 minutes, बाद में क्या टाइम होगा, तो वो क्या हो गया हमारा, 7, 9, तो यहां पर 9, 75, अब 75 minutes सो होते ही नहीं है, कितने minutes होते है, 60, तो 1 hour is equal to 60 minutes, 75 minutes is equal to 1 hour 15 minutes, ठीक है, अब यह 1 hour 15 minutes कैसे आया, 75, minus 60 किया हमने, तो 15 आ गया, तो 60 को हमने क्या किया, वादनार की जगा पर लिख लिया, और 16 बाकी जो बच गया वो minutes सो होगा, तो 9 में हमने क्या किया, 1, 15 चोड़ दिया, हमारा answer कितना आ गया, 10, 15, यहां, ठीक है, समझा के बेटा, this is all for today, okay.